नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Relay Ka Connection करना सिखाने वाले हैं। जैसे कि रिले हमारा तमाम सर्किट में लगा होता है, ये क्यों लगाया जाता है? जहां भी हमें ऑटो कट की ज़रूरत होती है, ऑटो स्विच की ज़रूरत होती है, वहां पे हम इस रिले का यूज करते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी सर्किट में अगर रिले का प्रयोग करना चाहते हैं, रिले के वहाँ कनेक्शन करना चाहते हैं, तो पॉइंट टू पॉइंट मैं सारा सारे पिन के बारे में बताने वाला हूँ कि ये रिले हमारा कैसे काम करता है। और इस वीडियो को देखने के बाद मैं गारंटी देता हूँ कि आप रिले के बारे में कोई आपके दिल में डाउट नहीं रह जाएगा किसी भी पिन के बारे में। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कोई भी जानकारी हो आज नहीं तो कल आपको उसकी ज़रूरत पड़ ही जाती है। तो दोस्तों इसका कनेक्शन बहुत ही आसान है, बस वीडियो को पूरा देखिएगा। अब दोस्तों आइए वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा रिले आपको पाँच पिन में ही मिलेंगे, ठीक है। कभी-कभी आपको रिले छः पिन में भी मिल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा यूज होने वाले रिले पाँच। अब इन्हीं पांचों पिन का हमें यूज होता है आपके रिले में छः पॉइंट, सात पॉइंट, इस तरह कुछ छः पॉइंट भी, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं मेरे पास एक रिले और है जिसमें आपको छः पिन देखने को मिल जाएगा, लेकिन काम इसमें भी आपका पाँच ही पिन का होता है। तो हमें समझना है कि इसकी कौन सी पिन क्या काम करती है। अगर ये हम समझ गए तो किसी भी सर्किट में आप बड़े आराम से इसको लगा सकते हैं। तो ये जो रिले हमारा होता है, देखिए पाँच पिन का रिले है, ठीक है। यहाँ पे ये आपका इस तरह से जब कर लेंगे, एक साइड में आपको थ्री लेग मिलेंगे, तीन, तीन पिन मिलेंगे, एक साइड में आपको दो पिन मिलेंगे। तो यहाँ पे जो आपका देखिए दोनों यहाँ तीन पिन जिधर है, इधर दोनों साइड वाला जो पिन है ये होता है कॉयल, ठीक है, ये कॉयल होता है। उसके बाद ये बीच वाला पिन होता है कॉमन, और एक होता है एनसी और एक होता है एनओ, यानी नॉर्मली क्लोज नॉर्मली ओपन, ठीक है। तो अब आइए देखिए इसका सर्किट आपको इस तरह जैसे आप समझ लीजिए। यहाँ पे देखिए रिले का हमारा एक छोटा सा मैंने सर्किट बनाया है। ये जो हमने बताया यहाँ जो कॉयल दो पिन है यहाँ पे, ये आपका कॉयल हो गया, ठीक है, ये कॉयल हो गया। इसके बाद जो कॉमन पिन है यहाँ बीच में रहता है, जब भी इसको आप सप्लाई नहीं देंगे तो ये नॉर्मली क्लोज से जुड़ा रहता है। ये वाला जो कॉमन पिन है नॉर्मली क्लोज से ये जुड़ा रहता है, लेकिन जैसे ही हम सप्लाई इस कॉयल के बीच में देते हैं तो जब मैग्नेट बनता है तो ये हमारा स्विच ऑन हो कर देता है। ऑन जब होता है तो ये हमारा कॉमन पिन नॉर्मली क्लोज यानी एनसी से कट के कहाँ आ जाता है, इसमें सट जाता है। ये हमारा इसमें पहले सटा रहता है, लेकिन जैसे ही इसको सप्लाई देते हैं ये आके इसमें सट जाता है। तो हमारा ऑन ऑफ का प्रक्रिया यहीं से होता है। अब इसको हम प्रैक्टिकल करके आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे आखिर हमारा रिले काम करता है। तो जैसे कि यहाँ मेरे पास ये रिले है, अब यहाँ पे मैं एक ले लेता हूँ दो एलईडी, ठीक है। ये मैंने दो कलर का एलईडी लिया है। अब मैंने आपको बताया ये वाला पिन नॉर्मली क्लोज, ये वाला पिन नॉर्मली ओपन। ये 12 वोल्ट का हमारा रिले है। मेथड एक ही होता है, चाहे आपका 5 वोल्ट का रिले हो चाहे 12 वोल्ट का रिले, ठीक है। तो मैं इस एलईडी का देखिए बीच वाला जो हमारा प्लस था, इस प्लस वाले को दोनों को आपस में इस तरह से सोल्डिंग कर दिया हूँ और यहाँ से एक वन किलो ओम का रेजिस्टेंस मैंने लगा दिया, क्योंकि ये हमारा रील भाई एलईडी तो 12 वोल्ट से जलेगा नहीं, तो इसे कंट्रोल करने के लिए वहाँ रजिस्टर हमने लगाया है। अब इन दोनों रेजिस्टेंस को मैं एक नॉर्मली क्लोज पे और नॉर्मली ओपन पे यहाँ कनेक्शन इस तरह से पॉइंट पे कर देता हूँ, ठीक है। एक एलईडी का मैंने वहाँ कर दिया और दूसरे एलईडी का यहाँ पे कर दिया, देखिए नॉर्मली ओपन से। अब यहाँ देखिए हमारा ये एलईडी जुड़ चुका। इसके बाद यहाँ हमारा जो कॉयल वाला वायर है, इस कॉयल वाले पे हमको सप्लाई देना होता है। क्या करते हैं, इस पे एक वायर, दो वायर जोड़ेंगे, जो कि आपका देखिए इस तरह से हम प्लस को क्या करते हैं, क्योंकि यहाँ हमको माइनस चाहिए, ठीक है, माइनस को हम कट ऑफ करेंगे तो हम माइनस को यहाँ पे कॉमन वाले पॉइंट पे भी जोड़ना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखिए कॉमन पिन और एक माइनस लेग को हम यहाँ पे आपस में शॉर्ट करेंगे। तो थोड़ा सा लंबा वायर हम लेंगे, थोड़ा लंबा नहीं मतलब इस इससे इसको हमको शॉर्ट करना है। तो एक छोटा सा वायर लेके हम इसको शॉर्ट कर देते हैं। तो हमने यहाँ कॉमन पिन और कॉइल की एक पिन को आपस में इस तरह से शॉर्ट कर दिया, ठीक है। ये हम यहाँ समझने के लिए इसको शॉर्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमको सप्लाई यहाँ भी देना है और यहाँ भी देना है, इसलिए हमने इसको शॉर्ट किया। आप अदर जगह जब यूज करेंगे तो कॉइल को आप अदर सप्लाई दे सकते हैं, और यहाँ जो आपको ऑन ऑफ करना है कॉमन पे आप ए सी डी सी जो भी आपका सप्लाई उसको दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ माइनस वाले वायर को मैं यहाँ पे इस तरह से जोड़ देता हूँ, ये माइनस हमारा जुड़ गया। इसके बाद जो हमारा प्लस वाला है, इस प्लस वाले में भाई यहाँ पे देखिए एक मैं इस रजिस्टर पे एक वायर एक्स्ट्रा जोड़ लेता हूँ, चूँकि इसको आप कंटिन्यू सप्लाई हमको देना होगा। यहाँ हम सप्लाई हटा के आपको दिखाएंगे कैसे हमारा रिले काम करता है। तो इसके लिए क्या करते हैं, इसमें एक वायर हम और एक्स्ट्रा जोड़ लेते हैं और जो हमारा प्लस वाला वायर होगा, यहाँ प्लस वाला वायर, इस वायर में मैं इसको इस तरह से यहाँ कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ हमने कनेक्ट कर दिया। तो अब देखिए यहाँ पे हमारा जो रिले इस समय काम नहीं कर रहा, क्यों? अभी हमने सप्लाई नहीं दिया है। तो अब इसको हम 12 वोल्ट की सप्लाई देते हैं। मेरे पास 12 वोल्ट का बैटरी है, ठीक है। यहाँ प्लस और माइनस को मैं यहाँ पे देखिए लगा दिया। तो जैसे ही यहाँ हम सप्लाई इसको देखिए, अभी हमारा रिले को सप्लाई नहीं मिला है, बात समझिएगा। जिस समय रिले के हमारे कॉयल को सप्लाई नहीं मिलता है तो हमारा यहाँ नॉर्मली जो क्लोज जो पिन है, ये पिन अभी ये कॉमन पिन से ये पिन हमारा सट गया, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे ये सट गया, ठीक है। यहाँ देखिए जो कॉमन पिन हमारा नॉर्मली क्लोज से यहाँ पे सट गया, तो हमारा वो वाला ये एलईडी जल रहा है। लेकिन जैसे ही हम रिले को सप्लाई, यहाँ देखिए 12 वोल्ट वाली सप्लाई हम देंगे तो आप देखेंगे हमारा ये रेड वाला एलईडी बुझ चुका है। इसके बाद यहाँ ग्रीन वाला एलईडी हमारा जलने लगा। देखिए ग्रीन वाला एलईडी जलने लगा, यानी अब हमारा जो ये कॉमन पिन है, ये कॉमन पिन इससे हट के कहाँ पे चला आया, इस पे चला आया, ठीक है। अब जितनी बार आप सप्लाई यहाँ से हटाएं, मतलब इसको ऑन ऑफ करेंगे, ये आपका रिले उस तरह से देखिए ऑन ऑफ ऑन ऑफ ये करता रहेगा। देखिए इस तरह से ऑन ऑफ। तो यही हमारा रिले का सर्किट होता है। इसी तरह से हम किसी भी ऑटोमेटिक सर्किट में इसका यूज करते हैं। मेथड एक ही होता है, चाहे आपका पाँच वोल्ट का रिले हो, चाहे बारह वोल्ट का रिले हो, चाहे चौबीस वोल्ट का रिले हो। कॉइल पे जब सप्लाई दिया जाता है तो हमारा ये नॉर्मली क्लोज से नॉर्मली ओपन वाले पे कॉमन पिन जाके सट जाता है, जिससे हमारा जो भी इसमें सर्किट हम जोड़े रहते हैं वो हमारा ऑन ऑफ होता रहता है। कैसी लगी जानकारी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।